केजी का प्रेशर देता है तो देखिए कुछ इस तरह से गाड़ी चार्ज होती है सारा प्रेशर यहां पर आता है और देखिए जैसे यहां पर कंट्रॉल रिजर वायर चार्ज होता है उसके बाद डीबी चार्ज होता है उसके बाद यहां पर यहां पर एयार एक्जॉलरी रेशर वाल चाल्फ बेदा आज के इस वीडियो में आपको दिखाउंगा और ट्रेन में ब्रेक कैसे लगता है ये पूरा एईनिमेशन में दिखाउंगा आपको अभी जो सामने आपको स्क्रीन पर चल गार ये ये सारी चीजें चलते हैं पूरा एनिमेशन पस्थेस्टेज ह पहला आते हैं जो breaking system के three working stage होते हैं पहला charging stage होता है जहां पे 5 kg per centimeter square से पूरी train charge होती है जिसमें DP होता है CR होता है AR होता है यह सारी चीज़े charge होती है उसके बाद आता है application stage application stage में BP के pressure को drop के जाता है और इसी stage में train के अंदर break लगता है application stage का मतलब train में break लगना उसके बाद तीस stage आता है releasing stage इस stage में break release होता है BP के pressure को दुबारा जब 5 kg per centimeter square तक लेके आता है driver तो यहां पे releasing stage complete होता है और train का break release होता है अब चलिए मैं आपको animation के तुरू दिखाता हूँ कि यहां पे DB कैसे काम करता है और air pressure का flow है वो कैसे होता है break कैसे लगता है यहां पे आप देखेंगे तो यह जो है एक diagram है line diagram है जो कि यहां पे हमारे ICF और LHB coach में लगबग सेम इसी तरह से होता है यह twin pipe है यहां पे FP और BP है अगर आप FP को निकाल देंगे तो यह single pipe हो जाएगा और अगर आप इसमें FP जोड देंगे तो यह twin pipe हो जाएगा अब देखिए देखिए आज का जो और दिन के वीडियो में हम पूरे detail में बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से part होते हैं तो यहां पे जैसे ही driver जब अभी गारी खड़ी है कुछ भी नहीं है सारा pipeline खाली है लेकिन जैसे ही driver यहां पे 5 kg FP चालू करता है भगना यानि कि जो engine होता है वहां से जब driver 5 kg का pressure देता है तो देखें कुछ इसतरा से गारी चार्जी होती है सारा प्रिशा यहां पर आता है और देखें जैसे ही यहां पे इक control reserve wire चारझ होता है उसके बाद DB charge होता है उसके बाद यहां पे AR auxiliary reservoir चार्ज होता है और उसके बाद हमारा break free हो जाता है और हमारी train चलने लगते है हमेरा dirt collector और बाकि बहुत से चीज लगी होती हैं जिसके हम आगे किसी वीडियो में बात करेंगे अब ही हम देख लेते हैं जैसे ही गारी चार्ज हुआ है चार्ज हुआ और AR एक्जलरी चार्ज हुआ ब्रेक रिलीज हो गया अब देखेंगे आप वील घूम रहा है यहाँ पे आपको वील घूमता हुआ दिख रहा है उसके अलावा जो ब्रेक जो सिलिंडर है यह डीबी के साथ जुड़ा है और यहाँ डीबी के एक्जॉट पोर्ट से इसके हवा बाहर निकल रही है यानि कि ब्रेक अपलाई नहीं ह कम किया गया यहाँ पर यह बीपी का प्रिशर कम हो गया यहलो मैंने रिखाया है अब जैसे ही बीपी का प्रिशर कम हुआ डीबी क्या किया डीबी ने एयार को एक्जलरी रेजर वायर को ब्रेक सिलिंडर के साथ जोड़ दिया और जैसे इसे जोड़ा यहाँ पर ब्रेक ल ब्रेक स्लेंडर में आने के बाद पिस्टन बाहर निकला और यहाँ फेपे ब्रेक लग गया किसी भी स्टेज में यहाँ पे सियार यानि कंट्रॉल रिर्थर वार की प्लेशर कम नहीं होता है कि BP का pressure कम है या ज्यादा है तो यहाँ पे यह breaking system हो गया देख सकते हैं application हो यहाँ पे हो गया अब अगले stage में चलते हैं जहाँ पे release होता है driver जब brake को release करता है तब क्या होता है और किस तरह से यह चीज होता है तो यहाँ पे हम का डीवी जो है यह वापस इस port को यहाँ पे brake slender के port को यहाँ पे exhaust port के साथ जोड दिया और brake slender का हवा exhaust port से बाहर निकल गया और यहाँ पे wheel चलने लगा इसके अलावा डीवी बीपी प्रेशर को वापस यहाँ पे auxiliary reserve wire के साथ जोड दिया और brake slender airflow कैसे होता है braking system में तो आप इस वीडियो को देखके समझ गयोंगे यह animation कैसे लगा यह video कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको पसंद आयो तो चैनल को subscribe करके bell icon बटन दबा दिजेगा ताकि ऐसे नए-ने videos आपको मिल सके और अगर आपके दिमाग में इससे related कोई सवाल है तो आप comment करके पूछ सकते हैं इसके अलवा जो भी चीज़े मैंने यहाँ पर दिखाई हैं इसके अलवा braking system में और बहुत सारे part पुछे होते हैं जैसे यहाँ पर dirt collector होता है 3-way dirt collector दो-दो लगे होते हैं एक FP pipe में लगा होता है एक BP pipe में लगा होता है यहाँ पर isolating cock, angle cock, सारी चीज़े लगी होती है यहाँ पर axillary reservoir को isolate करने के लिए लगा होता है बहुत से चीज़े होती हैं हम किसी और वीडियो में detail में बात करेंगे आज के इस वीडियो में बस बताने का मकसद यह था कि आप यह समझ जाएं कि DB कैसे काम करता है DB के अंदर airflow कैसे होता है लगभग जो मैंने अब डाइग्राम आपको दिखाया है लगभग इसी theory के उपर DB काम करता है लगभग इसी के तरफ ब्रेक यहां पर हमारे ट्रेनों के अंदर लगता है तो आज की जानकारी कैसे लिए कमेंट करते के ज़रूर बताएगा वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत बूलिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद